राजस्वर खुफिया निदिशाले डियाराई की मुपई एकाई ने शनिवार को नाखपुर में एक निर्मानाथिन साइट पर छापा मारा और लगपर करोडो रुपे मुल्य की 40 किलोग्राम लिक्वेट एमटी बरामत कर एजेंसी ने ड्रग बनाने वाले 4 आरपियों को ग निर्मानादीन इमारत में एक सुव्यवस्ते तलाशी अभियान चालाया तलाशी के दौरान पता चला कि वहाँ पर एक छोटी प्रयोक्षाला स्तापिट की गई थी जो मेफेटरॉन के उत्पादन के लिए आवशिके सभी रसायनों सामक्री और मशिनरी से सूसर्जित थी तो बहुत टाइम से हम नागपूर पोलिस के माध्यम से एमडी और ड्रक्स के ओपर काम करी रहते इसी संदर में कुछ इंफॉर्मेशन शेरिंग हमारी डारेक्टर और एविर्यू इंक्यलिजिन से की हो रहती तो वह भी पैललेल एक कुछ सस्पेक्ट पर बॉक कर रहते त तो हम लोगों ऐसा लग रहते है कि कुछ लेवल ऑफ मैनिफेक्ट्रिंग अब नागपूर में हो रही है बट वेरी कंदेज फॉर्म क्योंकि आपने को पार्मसिस नहीं बिलने तो इसी शंकला में आज वेशाली नगर में डारेक्टर ओ डियाराई जो की कस्टम्स डेपार की किलोग्राम लिक्ट एवरी जबती है और चार आरोपियों को अभी ताबे में लिया है अभी फर्दर प्रोसेस डियाराई के लेवल पर चल रहा है बट पुलिस कित्रू उनका सपोर्ट हमीशा से था सब चीजों में उनने हमने कॉन्फिदेंस को लेके रखा था एंड र रखतार आरोपियों को आगी की पुष्टाश के लिए डियाराई की हिरासत में भीश दिया क्या है अपरेशन के दोरान डियाराई टीम को नागपूर पुलिस से भी सहायता मिली है डियाराई की अनुसार आगी की जाज जारी है कैमरा परस्तन अखिलेश भारतवास के साथ शितिचा देशमुक की रिपोर्ट सेवाई भी उपलब्ध है इस अस्पताल में महाराश्र शासन की महात्मा चोतिबा फुलेच्जन आरुग्य योजना के तहत क्रिटिकल सर्जरी का मुफत इलाज भी किया जाता है इसी प्रकार से हॉस्पिटल में और्थोपेडिक ट्रॉमा बर्न केसिस कार्डियोलोजी ल प्रदान करता है